Dear student, platform of learning यूट्यूब channel पर हम इस वीडियो में नाइन्थ क्लास की गणित सब्जेक्ट की वर्कशीट नंबर एट का सॉल्यूशन एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। स्टार्ट करते हैं वर्कशीट नंबर एट। रेखा, रेखाखंड और किरण। देखिए हमारी हमारी ज्योमेट्री के ज्यामितीय के यह तीन सबसे मेन पॉइंट हैं, रेखा, रेखाखंड और किरण। चलिए इन्हें पढ़ते हैं। सबसे पहला है रेखा। साधारण शब्दों में सरल रेखा बिंदुओं से मिलकर बना एक सीधा रास्ता है जिसका कोई अंत बिंदु नहीं होता। रेखा वह होती है जिसका कोई भी अंत बिंदु नहीं है। देखिए दोनों तरफ एरो लगा होता है रेखा में, इसका मतलब हम इसको ए तरफ से भी और हम इसको बी तरफ से भी कितना भी बढ़ा सकते हैं, इसका कोई अंत बिंदु नहीं है। जब भी हम रेखा को लिखते हैं तो हम इस तरह से लिखते हैं ए बी, ए बी के ऊपर एक रेखा लगाएंगे जिसमें दोनों तरफ एरो लगा होता है। अगला है रेखाखंड। रेखाखंड रेखा का वह भाग है जिसके दोनों ओर अंत बिंदु निश्चित होते हैं। देखिए इसके दो अंत बिंदु होते हैं। रेखाखंड को मापा जा सकता है। जैसे हम अपने स्केल से नाप कर लिखते हैं कि ए बी पाँच सेंटीमीटर रेखाखंड है, चार सेंटीमीटर रेखाखंड है, इस तरह से तो हम इसको माप सकते हैं। इसके दो अंत बिंदु होते हैं, दोनों तरफ पॉइंट लगा होता है। पॉइंट का मतलब है यह इसके अंत बिंदु हैं। इन्हें इन्हें हम ना बी तरफ से और ना ही ए तरफ से आगे बढ़ा सकते हैं। देखिए जब भी हम रेखाखंड को लिखेंगे तो हम इस तरह से लिखेंगे, ए बी के ऊपर हम एक रेखाखंड लगाएंगे, मतलब हमें एरो नहीं लगाना है। अगला है किरण। किरण रेखा का वह भाग है जिसका एक अंत बिंदु है किंतु दूसरी दिशा में यह अनंत है। जिसका एक अंत बिंदु होता है लेकिन दूसरी दिशा से हम इसे बढ़ा सकते हैं। ये देखिए ए बी, अब ए पर इसका अंत बिंदु है, अगर हम चाहें तो इसे ए की तरफ से आगे नहीं बढ़ा सकते और बी पर एरो लगा हुआ है, इसका मतलब हम इसे बी से आगे बढ़ा सकते हैं। रेखाखंड को, रे, किरण को जब हम लिखते हैं तो हम इस तरह से लिखते हैं, ए बी ऊपर रेखा लगाएंगे तो बी की तरफ एरो लगाएंगे, ए की तरफ एरो नहीं लगाना है क्योंकि इसका एक अंत बिंदु होता है। तो ये हमारे पास तीनों परिभाषाएं थी, रेखा की, रेखाखंड की और किरण की। आगे देखिए, नीचे दी गई आकृतियों को ध्यान से देखिए, उन्हें रेखा, रेखाखंड और किरण के रूप में पहचानिए और नामांकित कीजिए, मतलब उनका नाम लिखिए। जो आपको पहली नजर आ रही है वह क्या है, देखिए पी क्यू। अब पी पर इसका अंत बिंदु है क्योंकि एरो नहीं है, क्यू पर इसका अंत बिंदु नहीं है, तो जिसका एक अंत बिंदु होता है वह किरण कहलाती है। एक्स वाई, देखिए दोनों ही अंत बिंदु है क्योंकि दोनों तरफ ही एरो नहीं है, तो यह रेखाखंड कहलाएगा। एम एन, दोनों तरफ एरो लगे हुए हैं, इसका मतलब हम इसे एम की तरफ से भी और एन की तरफ से भी आगे बढ़ा सकते हैं, तो यह रेखा कहलाती है।
आइए अब हम कोनों और उनके कुछ गुणों की पुनरावृत्ति करें। चलिए कोनों के बारे में पढ़ते हैं। कोन कोन एक बिंदु पर मिलने वाली दो किरणों और रेखाखंडों द्वारा बनाई गई आकृति होता है। कोन तब बनता है जब हम दो किरणों या दो रेखाखंड के को मिला देते हैं। देखिए जैसे हमारे पास ये दो किरण है, एक ये और एक ये। यदि हम इन दोनों को मिला दें तो यह कोन बनेगा। इसी तरह से यह दो बिंदुओं, दो किरणों और दो रेखाखंडों द्वारा बनाई गई आकृति होता है। देखिए जब दो रेखाएं या रेखाखंड एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं तो कुछ कोण बनते हैं। प्रतिच्छेद करने का मतलब होता है काटना। जब दो रेखाखंड एक दूसरे को काटते हैं, देखिए इस तरह से जैसे ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को काट रही हैं तो हमारे पास कुछ कोण बनते हैं। देखिए नीचे पहली फिगर में आपको दिया गया है एल और एम दो रेखाखंड हैं, तो यहाँ पर एल एम एक दूसरे को काट रहे हैं इस वाले पॉइंट के ऊपर, तो हमारे पास चार कोण बनते हैं, एक, दो, तीन और चार। तो इन चारों कोनों में कुछ ना कुछ समानता है, वो देखिए क्या है। एक कोण एंगल तीन के बराबर होता है, इसे हम शीर्षाभिमुख कोण कहते हैं। शीर्षाभिमुख का मतलब होता है एक दूसरे पर झुका हुआ कोण। ये देखिए जैसे मैंने यहाँ बनाया है तो ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर हो जाएगा, यह कहलाएगा शीर्षाभिमुख कोण। दो चार के बराबर हो जाएगा, यह भी शीर्षाभिमुख कोण कहलाता है। एक और दो, देखिए रेखा रेखा एम के ऊपर बने हैं एक और दो, तो हम कह सकते हैं कि एक और दो का टोटल कितना होगा, 180 डिग्री, क्योंकि सरल रेखा पर बने हुए कोणों का युग्म 180 डिग्री कहलाता है। उसी तरह से तीन और चार का टोटल भी 180 डिग्री होगा, एक और चार का भी टोटल 180 होगा और दो और तीन का भी टोटल 180 होगा। आगे देखिए, जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद करती है तो भी कई कोण बनते हैं। देखिए जैसे फिगर नंबर टू में एल और एम दो समांतर रेखाएं हैं। समांतर रेखाओं का मतलब होता है जिनके बीच की दूरी बराबर होती है, जिनको हम कितना भी आगे बढ़ाएं तो ये आपस में जाकर कहीं भी प्रतिच्छेद नहीं करती। एल और एम दो समांतर रेखाएं हैं, इनको एक एन रेखा काट रही है, तो हमारे पास कितने कोण बनते हैं? देखिए एंगल एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ कोण बनते हैं। इन आठों कोणों में भी कुछ समानता है, वो देखिए क्या है। पहला है संगत कोण युग्म। संगत कोण युग्म बराबर होते हैं। संगत कोण का मतलब है जैसे रेखा एल के ऊपर जो कोण बना हुआ है और रेखा एम के ऊपर जो कोण बना हुआ है वो बराबर हो जाएंगे। एंगल एक एंगल पाँच के बराबर हो जाएगा, दो छः के बराबर होगा, चार आठ के बराबर होगा और तीन सात के बराबर हो जाएगा।
अगला है अंतः एकांतर कोण। अंतः एकांतर, अंतः का मतलब अंदर। अब देखिए इसके अंदर कौन से कोण बने हुए हैं, चार पाँच तीन छः। तो अंतः एकांतर कोण, एकांतर कोण का मतलब होता है, देखिए इस तरह से एस बनाना है हमें। ये देखिए एक ऐसे और ऐसे, उल्टा एस बन गया, इधर से चार छः के बराबर हो जाएगा और इधर से भी आप एस बनाइए ऐसे तो तीन पाँच के बराबर हो जाएगा। तो ये कहलाता है अंतः एकांतर युग्म। अगला है बाह्य एकांतर युग्म भी बराबर होते हैं। बाह्य मतलब बाहर का एकांतर युग्म। देखिए बाहर के कौन कौन से हैं अब, एक दो पाँच और छः। तो कौन सा किसके बराबर होगा, इधर से बाहर के कौन कौन से हैं, पाँच और छः तो अंदर का कोण है ना, सात और आठ है बाहर का, और उधर बाहर का कौन कौन सा है, एक और दो। तो कौन सा बराबर होगा, एक आठ के बराबर हो जाएगा और दो सात के बराबर होगा। यह कहलाता है बाह्य एकांतर कोण। अगला है तिर्यक छेदी रेखाओं द्वारा एक ही ओर बने अंतः कोण युग्म संपूरक होते हैं। एक ही तरफ जो कोण बने हुए हैं, देखिए एल और एम को एन प्रतिच्छेद कर रही है, तो तीन और छः ये दोनों कोण अंदर ही बने हुए हैं, तो तीन और छः का टोटल 180 होगा। उसी तरह से चार और पाँच का भी जोड़ 180 डिग्री कहलाएगा। तो ये थे हमारे पास कोण और कोण से संबंधित कुछ नियम। आप इन्हें बार बार पढ़कर अपनी कॉपी में प्रैक्टिस कीजिए, तब आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएंगे। अब इसके बेस पर हमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, जैसे नीचे देखिए बच्चों स्वयं करके देखिए। चलिए इस वाले क्वेश्चन को समझाती हूँ मैं आपको कि कैसे करना है। स्वयं करके देखिए। देखिए एल एक रेखा है, यहाँ पर एन एक प्रतिच्छेदी रेखा है, एल और एम दो समांतर रेखाएं हैं, तो हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कोण बनते हैं। यहाँ पर हमें दिया गया है कि एंगल एक जो है वो 115 डिग्री का है, तो हमें बाकी कोण बताने हैं कि दो कितने का होगा, तीन, पाँच और आठ कितने के होंगे। देखिए अब एंगल एक है 115 डिग्री का, तो यहाँ से हम तीन बता सकते हैं कोण। यदि एंगल एक 115 का है तो तीन कितने का होगा, 115 डिग्री का होगा। क्यों? क्योंकि यह शीर्षाभिमुख कोण कहलाते हैं, तो एंगल तीन जो हो जाएगा वो 115 डिग्री का होगा। उसके बाद देखिए हमें बताना है एंगल दो, एक और दो ये दोनों कोण कैसे हैं, एक ही सरल रेखा पर बने हुए हैं, तो एक और दो का टोटल जो है वो 180 डिग्री होगा। यदि एंगल एक 115 है तो एंगल दो कितने का होगा, 180 माइनस 115 मतलब पैंसठ डिग्री का। तो इस तरह से हम एंगल दो निकाल सकते हैं। फिर है एंगल पाँच। एंगल पाँच निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये देखिए ये दोनों समांतर रेखाएं हैं, तो एंगल एक किसके बराबर होगा, एंगल पाँच के बराबर होगा। तो यहाँ से एंगल पाँच कितना हो जाएगा, 115 डिग्री का। फिर हमें निकालना है एंगल आठ, उसी तरह से निकालेंगे हम पाँच और आठ दोनों एक सरल रेखा पर बने हुए कोण हैं। सरल रेखा पर बने हुए कोणों का आंसर कितना होता है, कोणों का जोड़ कितना होता है, 180 डिग्री। अगर पाँच एक सौ पंद्रह का है तो एंगल आठ कितने का होगा, पैंसठ डिग्री का। तो बच्चों ये था हमारी वर्कशीट का पूरा सॉल्यूशन।
उम्मीद है आपको यह वर्कशीट अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। मैं जल्दी से जल्दी आपके कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.